सो आज इस वीडियो में देखने वाले हैं कि 90 FPS कैसे अनलॉक करना आपको किसी भी डिवाइस में। मैं भी आपने ये ऐप पहले अप्लाई करके देखी हो पर काम नहीं करी हो, पर इस बार करेगी। बस आपको वीडियो देखना ठीक से। 90 FPS के लिए यहाँ पर आपको फोल्डर की परमिशन देनी है, ये अपने आप सेलेक्ट कर लेगा। I know how to use. इसमें आपको वर्जन सेलेक्ट कर लेना, जो भी वर्जन आप खेल रहे हो। जैसे मैं इंडियन वर्जन खेल रहा हूँ BGMI। And centre में 90 FPS का जो गोल सा सर्कल है इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद एक ऐड आएगी, ऐड के बाद गेम आपकी स्टार्ट हो जाएगी। इसमें मेंशन किया हुआ है कि हो सकता है कि 90 FPS शो ना करे, पर गेम 90 FPS पर चलेगी। सो FPS मीटर से हम ट्राई करेंगे तो पता चल जाएगा। गेम यहाँ पर स्टार्ट हो रही है। एक बार मैं FPS मीटर को अनेबल कर देता हूँ, पर ये स्टार्टिंग में 60 ही रहेगा। बाद में हम इसको 90 करने वाले हैं क्योंकि साथ में स्क्रीन रिकॉर्डिंग चली है। सो इससे कैप हो गया है ये 60 हर्ट्ज़ पर। इसको मैं SetEdit जो ऐप है उससे मैं एक बार रिफ्रेश रेट को अनलॉक कर देता हूँ। तो यहाँ से मैंने इसको ऑलरेडी कर रखा है, पर दोबारा से स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने की वजह से ये फिर से कैप हो गया है। वन वैल्यू यहाँ पर रखनी है एंड सेव। ये सिर्फ स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए आपको करना है। नॉर्मली आपका 90 FPS हो जाएगा, पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ करने के लिए SetEdit App का इस्तेमाल करना पड़ेगा। सो, अभी आप देखोगे तो ये 90 FPS है एंड गेम काफ़ी स्मूथ चल रहा है। जैसे Realme GT Neo 2 मेरे पास डिवाइस है, अगर इसमें मेरे को 60 अभी करना है, अगर मैं डिवाइस को बैलेंस मोड पर कर दूंगा तो ये 60 हो जाएगा। एंड परफॉर्मेंस मोड, जो भी मोड आपके डिवाइस में हो, जैसे मेरे डिवाइस में GT मोड है, किसी के में परफॉर्मेंस मोड होगा, किसी के में गेमिंग या फिर फनेटिक मोड होगा, वो आपको अनेबल करोगे तो 90 हो जाएगा। नॉर्मल मोड में 60 चलेगा। कुछ डिवाइस में हो सकता है नॉर्मल मोड में भी 90 मिल जाए, तो वो आप देख लेना। अगर आप ग्राफिक सेटिंग्स चेक करोगे तो यहाँ पर 90 FPS का ऑप्शन नहीं दिखाएगा, पर गेम जो है सच में 90 FPS पर चल रही है एंड काफ़ी स्मूथ है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग में कुछ इशू हुआ है जिसकी वजह से 30 FPS पर ये डिकोड हो रही है, क्योंकि गेम में जो FPS है वो बार बार चेंज करी है मैंने, एक बार 60 कर दिया, एक बार 90, तो यहाँ पर ये 30 पर डिकोड हो रहा है। सो यहाँ वाला पार्ट आपको इतना स्मूथ नहीं दिखेगा।